सिग्रोली जिले में रेत के कारोबार का ठेका सहकार गलोबन कंपनी को मिला है, करोडो रुपए का टेंडर लेकर कारोबार कर रही है, कंपनी को पुलिस प्रसासन की लचर चलते बड़े घाटे का अनुमान लगाया जा रहा है कोतवाली खनच्छेत की बलियरी इलाके में इन दिनों कई दर्जन जगों पर अबैद रेत इकठा की गई है बता जा रहा है कि कई दर्जन हाईवा रेत अबैद तरीके से निकाल कर दर्जनों जगयां पर डम की गई है परन्त खनिज बिभाग वपुलिस बिभाग इस पर कारवाई करने से कतरा रही है कहने को तो कोतवाली पुलिस द्वारा दावा किया जाता है कि कोतवाली छेतर में अबैद रेत का उत्खनन वपरिबहन पूरी तरह से बंध है इसके बावजित पुलिस की मिली भगत से अबयद रेत का कारोबार बड़े पैमाने पर चल रहा है खनिज बिभाग कारवाई करने पर मन बनाता है परन्त पुलिस बल की कमी की वज़ा से खनिज बिभाग कारवाई नहीं कर पाता खनीज विभाग को कारवाई करने के लिए पुलिस बल की दरकार रहती है रेद कारोबारियों के साथ पुलिस की मिली भगत का नतीजा या होता है कि जब खनी विभा कारवाई करने जाता है तो उससे पहले ही रेत कारवारियों को पुलिस द्वारा जानकारी दे दी जाते हैं कारवाई नहीं हो पाती है यही नहीं बलियरी इलाके में दर्जोनों जगहों पर अबयद रेत डम की गई है जहां से रेत की आपूर्त आसपास के शेतरों में की जा रही है यही हाल रहा तो सहकार गलोबन कमपनी को बारी नफसान का सामना करना पड़ सकता है सिंद्रवरी से चंद्रदेव साह की रिपर्ट